राम मंदिर प्राण पेतिस्टा के अपसर पर 22 जन्वरी को जिगर मंच पर शाम संकीर्तन का आयोजन शेशाम मासिक बंडारा परिवार द्वारा राम मंदिर प्राण पेतिस्टा के भव्वे आयोजन और जिगर मंच पर शाम संकीर्तन का आयोजन किया जाएगा शाम संकीर्टर आयोजन कमेटी ने बताया कि मानपूर में निरेंतर कई सालों से प्रतिमा भंडारे का आयोजन और पेशात का वित्रण किया जाता रहा है शाम संकीर्टर जिगर मंच मुरादबाद पहुने गाया का रहा है दिली से शीतल पांडे और लुध्याना से कुशकनईया और कांशीपूर से निशारोडा जी बक्तों के लिए विवस्ता है उसके गलेश बंदना उसके बाद आपका भंडारा शुरू हो जागा निरंतर जो जब तक संकीर्टन चलेगा तब तक भंडारा चलता रहेगा कोई पास की ववस्ता नहीं कोई बांसर की ववस्ता नहीं जो पहले आएगा बाबा के दरबार में बैठेगा मैं भक्तों से अफील करूँगा बहुत भव्वे दिन है ये बहुत ही भव्वे तारीक है पूरे भारत वर्ष के लिए बाइस एक चोबिस जो सुन अक्षर में लिखने जा रही है जिस दिन हमारे अयोद्या में राम लाला जी का प्रणान प्रतिष्टा है मैं सभी देशवाजियों से कहता हूँ उस दिन अपनी दुगाने बंद रखें और नाम नाम संकीर्तन करें अगे चलता रहेगा प्रभू की इच्छा तक भंडारा चलता हर महीने मानपुर गली नंबर दो में जैसे कि सब को आपको पता है जब तक है जान करते रहेंगे अनौर जलकादार ये संस्ता कोई नहीं है श्री शाम मासिक भंडारा परिवार सो परिवार इस से जड़ुए पिछले साल साथ थे अपसों हैं जो आपस में ना कोई रसीद ना कोई चंदा आपस में कंटिविशन करें जैशी शाम जैशी बाला जी मेरा नाम विपुल अगरवाल श्री शाम मासिक भंडारा परिवार से हैं मुरादाबाद में 22 जनवरी 2024 को एक भव्वे दरबार भगवान श्री शाम भगवान श्री राम का लगने वाला है जिसमें दिल्ली से राम मंदिर अयोध्या की एक बहुत सुन्दर प्रतिमा मुरादाबाद में लगेगी जैसे की नरंद मोजी जी का सपना है कि 22 जनवरी 2024 को सब अपने घर पर दिवाली जलाएं इसी तरीके से मुरादाबाद शेहर में निरंतर एक 24 जनवरी 2024 को एक शाम संगीतन है जिसमें हम सब साथ मिलकर एक शाम बाबा शाम के और राम के नाम दी प्रजुलित करेंगे जिसमें अजरी